सभी को नमस्ते। तो मृणालिनी दीदी की शेयरिंग से हम शुरू कर लेते हैं। तो दीदी का संक्षिप्त परिचय रख देती हूँ। दीदी ने 2011 में अपना पहला यूएचवी का वर्कशॉप आईआईटी कानपुर से किया और तब से दीदी लगातार वर्कशॉप को अटेंड कर रही हैं। दीदी ने 2011 से लेकर 2016 तक स्टूडेंट्स के साथ भी कंटेंट को शेयर किया है। दीदी पीपीआई में वॉलंटियर कर रही हैं और दीदी ने रिसेंटली ही अपनी पीएचडी को कंप्लीट किया है। दीदी का पीएचडी टॉपिक भी यूएचवी से ही रिलेटेड था और उसका टॉपिक था impact of value education programme on interpersonal relationship in higher academic institution of India. तो अभी मैं दीदी से रिक्वेस्ट करूंगी, मृणालिनी दीदी।
जी जी दीदी नमस्ते, सभी का नमस्ते। अ, मेरी यहाँ तक की यात्रा में जिनका भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से योगदान है, मैं सभी के लिए कृतज्ञ हूँ। कुमार भैया और शर्मिला दीदी के लिए मैं बहुत कृतज्ञ हूँ। उनका जो एक शिक्षक भाव है मेरे लिए, और मैं बहुत ही ईमानदारी से कहना चाहती हूँ कि इस सेशन में मेरा स्वास्थ्य मेरा स्वास्थ्य मेरे घर में मेरे हस्बैंड का भी स्वास्थ्य थोड़ा वैसा प्रतिकूल हो गया था, तो बहुत अच्छे से मैं सेशन अटेंड नहीं कर पाई, बीच बीच में छूट गया। लेकिन मैंने ये कोशिश किया कि हमारे ग्रुप पे जो असाइनमेंट आता है उस पे वो मैं उसको करूं, और जितना भी हो सके मेरे से जो आज का जो हमें मिला है काम, जो आज करवाया गया है, उसको मैं अपने में जांच परख करूं, उसको करने की कोशिश करूं, है ना। और सबसे मैं पहले स्टेप वन पे आती हूँ। तो स्टेप वन में जो हमारा है कि मुझे मेरे अंदर कल्पनाशीलता चल रही है या नहीं चल रही है, मुझे दिख रहा है नहीं दिख रहा है, जो अच्छे भाव है वो भी दिख रहा है, और जो मेरे अंदर कुछ अनर्गल भाव अन्यथा भाव आते हैं वो भी मुझे वो भी मुझे दिख रहा है। और उसके अलावा मुझे <laughs> कभी कभी मैं जो कभी कभी मैं जब देखती हूँ कल्पनाशीलता को तो मैं उससे बिना प्रभावित हुए हुए भी देखती हूँ। कभी कभी मैं उसमें प्रभाव में भी आ जाती हूँ। कभी कभी बीच में ऐसा भी होता था कि बहुत जल्दी जल्दी वो शिफ्ट होता है होता था, तो मैंने भैया से ये बात शेयर भी किया था, तो उसमें मैं डिसाइड नहीं कर पाती थी कि ये जो मेरा चल रहा है उसमें उसको किस तरह से मूल्यांकन करूं। तो फिर उस पर भी मैंने काम किया। वो बहुत ईमानदारी से मैं ये कहना चाहती हूँ कि वो अपने आप तो उसको नहीं करेक्ट कर पा रहे हैं, लेकिन उसको जो है जब दिख जाता है तो फिर उसको क्या सही क्या होगा, सही मेरा भाव वहाँ पर क्या होगा, ये क्यों बिगड़ा है, उस उतना तो कर ही सकते, कर पाते हैं। स्टेप टू पर यदि मैं आती हूँ तो स्वयं के द्वारा शरीर को देखना और फिर नेक्स्ट जो हमारा उसमें जो है तो अपने अपने आ, अब ये शरीर तो मुझे दिखता ही है, जो हमारा अभ्यास है कि मैं इसको कैसे देख सकती हूँ, मिरर में देख सकती हूँ, अपने आप महसूस कर सकती हूँ। और उसके बाद जो बाहर से जो इस सेशन में मैंने इस चीज पर बहुत अधिक अभ्यास किया है कि बाहर से जो कुछ भी इनपुट आ रहा है तो उसको मैं किस तरह से मैं अपनी मान्यता से अर्थ दे रही हूँ, समझ से अर्थ दे रही हूँ, क्योंकि ये वाला चीज जो है इससे मैं जाने अनजाने for the fraction of second ही मैं प्रभावित हो जाती थी, प्रभावित हो जाती थी, प्रभावित हो जाती थी। इस पर मैंने बहुत इस बार ईमानदारी से काम करने की कोशिश की है कि कुछ भी जो इनपुट आ रहा है तो उसको मैं किस तरह से मीनिंग दे रही हूँ, किस तरह से अर्थ जो है सो दे रही हूँ। तो इस पर काम किया है। तो इस पर मुझे अपने में ये दिखा है कि जब मैं जिस कारण से भी, चाहे वो मॉर्निंग सेशन का प्रभाव हो या मेरे अंदर जो हमें भास आभास होता है वो कह सकते वाट एवर जो भी हो, तो जब मैंने देखा है कि व्यक्ति वही है, घटना वही है, जब मैं अपने अंदर आराम में रहती हूँ तो फिर उससे मैं प्रभावित नहीं होती हूँ। फिर जो भी रीजन हो, मैं यदि कुछ वैसा हो जाता है या अपना कोई पुराना संस्कार ही कुछ परेशान होने वाला जो हमारा है कि अंदर से एक अनुकूल भाव की अपेक्षा है और वो वाला यदि उस समय जागृत हो जाता है तो मैं उसी घटना पर प्रभावित भी हो जाती हूँ। तो इस पर मैंने वर्कआउट किया। दूसरी बात, एक हमारा जो है जो मैं संवेदना, मेरे और शरीर के बीच में दूरी है और संवेदना को पढ़ना, संवेदना को जो अर्थ देना, इसको इस सेशन में मैंने इसमें यही मुझे जितना समझ में आया है कि मैं मैं संवेदना में नहीं हूँ, संवेदना में मैं नहीं हूँ। ये चीज मुझे इस तरह से समझ में आया कि मेरे शरीर में बहुत पीड़ा होते हुए भी बच्चे मेरे छोटे हैं तो मैं, मेरे जीवन ने ये निर्णय किया कि नहीं अभी मुझे बच्चों के लिए भोजन बनाना है, बच्चों का कुछ करना है, वो बाथरूम गए हैं तो उनके साथ जाना है, तो शरीर में पीड़ा रहते हुए भी मैंने उसको, उस चीज को किया है। तो शरीर तो जो एक सुनी सुना सुनी हुई बात थी कि जीवन में अक्षय बल अक्षय शक्ति है, जीवन ने ऐसा निर्देश दिया कि नहीं अभी मेरे बच्चों के लिए जिम्मेदारी है और बच्चे उतने सक्षम नहीं है कि वो अपना वो कर सके, तो मैंने उसको किया। तो इससे मुझे ये समझ, हो सकता है ये मेरे विचार में ही विश्लेषण हुआ हो, मैं इसको नहीं वो कर पा रही हूँ, लेकिन मुझे ये चीज समझ में आया कि नहीं वो चीज जो है शरीर में जो कुछ भी हो रहा है वो इससे अलग है, शरीर में पीड़ा रहते हुए भी मैं कुछ कर सकती हूँ।
तो इतना काम मैंने इसमें किया है और उसके बाद फिर जो जहाँ तक मेरी भागीदारी की बात है तो भागीदारी करने की मेरी बहुत इच्छा है, क्योंकि ये काम मुझे बहुत ही सार्थक दिखता है दिखता है, मुझे इसकी इच्छा है। लेकिन एक मेरा रिस्ट्रिक्शन है कि हम लोग परिवार में मेरे इन लॉज नहीं है, हम लोग दो ही लोग हैं, बच्चे मेरे दो छोटे हैं तो मैं यदि कोई ज़िम्मेदारी ले भी लेती हूँ तो कभी कुछ ऐसा हो जाता है कि वो नहीं रहे, कुछ हो गया तो फिर मैं उसमें तो मैं बहुत अधिक जितना मैं फैल के करना चाहती हूँ उतना मेरा हो नहीं पा रहा है। लेकिन मैं सही समय की प्रतीक्षा में हूँ कि बच्चे भी थोड़े से समझदार हो जाए तो फिर मैं इसमें अपनी भागीदारी को और बढ़ा सकूँ। जहाँ तक हम अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदारी का या मैंने कुछ किया है, उसको भी मैं बहुत संक्षिप्त में रख देती हूँ कि शुरू के दौर में मुझे ऐसा लगता था कि नहीं, चूँकि वो चीज़ समझ नहीं था कि शिक्षण जो है एक व्यवहार है, व्यवसाय नहीं है तो मैं बच्चे क्लास में, मुझे ये घटना बार बार याद आती है, बच्चे क्लास में शैतानी करते थे तो उस समय में यूपी सरकार द्वारा सभी बच्चों को लैपटॉप दिया जाता था तो लैपटॉप चला रहे हैं पीछे में बैठ के सुन नहीं रहे तो मैं बच्चों को खड़ा कर देती थी और पीछे वाले यूनिट से क्वेश्चन पूछ लेती थी तो बच्चे तो ऐसे जवाब नहीं दे पाते थे, मुझे बहुत खुशी होती थी कि चलो मैंने इन बच्चों को वो कर दिया, मैं एक अच्छी एडमिनिस्ट्रेटर हूँ। लेकिन जब मुझे ये चीज़ समझ में आया कि हमारे और बच्चे के बीच में जब तक संबंध नहीं बनेगा तो मैं डांटती नहीं थी, मैं उनको कोई ह्यूमिलिएट करने वाला, लेकिन मैं इतना करती थी कि पीछे वाले यूनिट से उसे पूछा तो जवाब बच्चे नहीं दे पाते थे, शांत हो जाते थे फिर वो। फिर जब धीरे धीरे ये समझ में आया कि शिक्षण जो है सो एक व्यवसाय नहीं है, एक व्यवहार है तो फिर जब बच्चों से इस तरह से संबंध पूर्वक बात करना, बातचीत करना शुरू किया तो उसका बहुत अच्छा परिणाम भी आया। बच्चों ने बहुत कुछ अपने परिवार से लेकर के बहुत कुछ शेयर किया। छुट्टी के समय में बच्चे तोड़ फोड़ भी कर देते थे हॉस्टल के बच्चे। मैं डिसिप्लिन कमेटी में भी थी तो बच्चों से जो तो बच्चों का कुछ कुछ ग्रीवियंस असंतुष्टि रहता था। तो फिर हम लोगों ने कहा कि ठीक है, लैब में कोई सामान नहीं है, कुछ नहीं, तो हम लोग चलते हैं, चेयरमैन से भी बात करेंगे, डायरेक्टर से भी बात करेंगे, आपका जो है बुक प्रोवाइड नहीं हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा है कि अपने स्कूल कॉलेज को, विद्यालय को ही तोड़ देंगे, पंखा तोड़ देंगे और नल तोड़ देंगे। तो बच्चों ने इसको भी सुना। फिर बच्चों का बहुत अधिक मेरे प्रति रेस्पेक्ट था। मैंने दोनों ग्रुप के बच्चों को देखा, जिन ग्रुप के बच्चों को मैंने मैंने डांट डांटा नहीं, खड़ा कर दिया उनको भी, और जिन ग्रुप के बच्चों से मैंने अच्छे से व्यवहार से बात किया उनको भी। जब मैं कॉलेज छोड़ के आ रही थी तो सभी बच्चे गेट पे आ गए थे कि मैम आप कॉलेज छोड़ के नहीं जाइए। और बच्चों ने ये भी कहा था कि आप हमारी माँ जैसी, हम आपके लिए एक दिन व्रत भी रख लेंगे। ये उस समय मेरे बच्चे भी नहीं थे तो बच्चों को पढ़ा करके मुझे बहुत संतोष महसूस होता था। हमारे परिवार में भी बहुत मेरे मिलने जुलने वाले को भी लगता है जो थोड़ा बहुत मैं समझदार हूँ या जो भी उनको लगता हो, तो मेरे मिलने वाले नहीं बल्कि मेरे सर ही हैं, उन्होंने मुझे बचपन से पढ़ा। उनके फैमिली में बहुत विग्रह चल रहा था, सब लोग मरने कटने को तैयार थे कि हम लोग अलग ही रहेंगे, झगड़ा बहू का सास से सास का। तो फिर मैंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ही सब लोगों से बात किया। उन्होंने कहा कि नहीं एक बार बात कर लीजिए, आप तुम भी बात कर लो। तो एक बार बात किया तो फिर तत्काल वो लोग मान गए हैं इस बात को। मैंने, मैं तो वहाँ हूँ नहीं बिहार में, तो सब लोग मान गए कि नहीं हम लोग, आप जो कह रहे हो वो बात सही है, साथ रहना ही सही है, अब अलग अलग रहना वो सही नहीं है। इसको भी मैं बहुत बड़ा कि उनने, उनकी बहू ने भी, उनकी मैम ने भी हमारी बात को ध्यान दिया, उनको समझ में आया है। तो ये भी मुझे एक बहुत <coughs> सही लगा। अभी जो है एक बहुत छोटी सी हालांकि घटना है, लेकिन इसको मैं इसलिए आप लोगों के बीच शेयर कर रही हूँ कि अच्छा जो है, अच्छा चीज जो है वो बहुत अच्छा भी स्प्रेड आउट होता है, फैलता है। जैसे हमारी गली में ये किसी को आदत नहीं था कि किसी को नमस्ते करे नमस्ते करे, लेकिन मैंने एक चीज देखा है कि हमारे सर जो है गणेश बागड़िया सर, आप पहले तैयार ही होंगे उससे पहले वो नमस्ते कर देते हैं। मतलब हम उससे तैयार ही होते हैं कि उनका पैर छुएंगे, नमस्ते करेंगे, प्रणाम सर बोलेंगे, तब तक सर पहले ही नमस्ते कर देते हैं। तो हम गली में सबको, चाहे बच्चा हो, बड़ा हो, कोई बूढ़े हो, बुजुर्ग हो, तो सब लोग पहले ये उसमें न देने लगे कि नहीं नहीं आप तो ब्राह्मण हैं, आप बड़ी हैं, आप क्यों प्रणाम करेंगी, नमस्ते करेंगी। वो तो हम लोग पैर छूते हैं ना, इसलिए बोल नहीं पाते, हम फिर कुछ नहीं बोले। तो अब स्थिति ऐसी हो गई कि यदि हम जानबूझ के इग्नोर भी कर देते हैं तो बच्चे मेरे फेस के पास आकर के, चेहरे के पास आकर के कि नमस्ते आंटी, नमस्ते आंटी। तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा कि सबको एक दूसरे को नमस्ते करने की जो है सो आदत हो गई है, तो सब जो है सो एक दूसरे को नमस्ते करते हैं। और अभी एक रिसेंट में जो घटना हुई है उसको भी मैं इसलिए शेयर करना चाह रही हूँ आप लोगों से कि इसमें ये जो घटना हुई इसमें मैं कितना प्रभावित हुई। तो होता है कि हम लोग, हम चूंकि मैं एक आस्था, आस्थावादी परिवार से हूँ, हमारे फैमिली में सब एक दूसरे के हेल्प करने के लिए जिस भी तरह से सहायता हो, तन से, मन से, धन से तत्पर रहते हैं। और ये भी नहीं सोचते हैं कि उसका रिजल्ट क्या आ रहा है। हमारे घर में सोचते हैं कि रिजल्ट बुरा भी आ रहा है तो वो ईश्वर की इच्छा है, भगवान की इच्छा है। तो मेरी गली में एक जरूरतमंद परिवार था, तो उनके तीन बच्चे ऐसे ही डोल रहे थे। तो यहाँ दिल्ली में आंगनबाड़ी वाले में से उन बात करके उनके गुड़िया का एडमिशन करवा दिया, और सर्वोदय विद्यालय में बात करके उनके दोनों लड़कों का आ, मतलब मैं उस समय सेशन निकल गया था, उन्होंने अप्लाई नहीं किया था, तो वो टीचर ने आश्वासन दिया कि आप अप्लाई कर दीजिए तो इन बच्चों का हो जाएगा। मैं अपने से गई थी। फिर जब फिर वो जो थोड़ी जरूरतमंद फैमिली थी, तो जो भी होता था मेरे से, चाहे वो राशन हो या पैसे हो, मैं दे दी, देती थी। क्योंकि जो बहन जी थी उनके पास तो काम नहीं था, काम छूट गया था, और जो भाई साहब है वो टेलर वाले काम में कहीं असिस्ट करते थे, तो उसमें कितना पैसा, दिल्ली में महंगाई इतना सिलाई है कि लोग तो रेडीमेड कपड़े ही अधिक पसंद करते हैं। तो फिर मैंने उनका बहुत सहायता किया। जॉब भी बहन जी का ढूंढने के लिए मैं उस गर्मी में गई, बच्चे को छोड़ करके कई जगह गई। तो हालांकि जो जॉब मैंने उनके लिए बात किया वहां उनको काम पसंद नहीं आया। उन्होंने एक दिन बताया कि एक बैंक वाली हैं, उनके यहाँ मुझे काम मिल गया है और मैं वहाँ बच्चों को संभालने का काम करती हूँ।
तो फिर एक दिन क्या हुआ कि हम लोग तो घर में ही थे तो बाद में पता चला कि उनके घर में पुलिस आई और उन्होंने बैंक वाली जिनके यहाँ जॉब करती थी उनके गहने चोरी कर लिए ये वो। अब देखिए ये घटना हो गई तो ये घटना जो हो गई तो इससे जो मेरे हस्बैंड है वो बहुत प्रभावित हो गए कि देखिए आपने तो उनका इतना सहायता किया आधार कार्ड उनका बनवा दिया, अपडेट कर दिया, उनको हर तरह से कर दी थी, उनका किस वो बहुत ज़्यादा इससे आहत हो गए, बहुत दुखी हो गए। और कॉलोनी के लोग भी, सब लोग की गली के लोग भी जो अरे हम कहते थे जो इन इस तरह के लोगों का नहीं सहायता करना चाहिए, लेकिन ये जो है सो इनको तो पता नहीं क्या है नहीं। लेकिन मैं आप लोगों को बिल्कुल ईमानदारी से बताना चाहती हूँ कि इस घटना से मैं बिल्कुल ही दुखी नहीं हूँ, क्योंकि मुझे इतना समझ था कि जो मेरी मतलब मैंने उनके हमारे ह्यूमन वैल्यूज़ में समझाते हैं कि दया वस्तु नहीं है तो वस्तु उपलब्ध करा देना, और कृपा समझ नहीं है तो समझ उपलब्ध करा देना, और करुणा दोनों उपलब्ध करा लेना। तो वस्तु उपलब्ध कराने वाला काम मैंने किया था, समझ वाले पार्ट पे कोई काम नहीं किया था कि उनका इस तरह का कैरेक्टर था या आचरण था कि उन्होंने जिनके यहाँ जॉब करती थी उनके यहाँ ही चोरी कर लिया, तो वो इस तरह का, तो मैं इस घटना से बिल्कुल प्रभावित नहीं हुई। मैं यदि उनके समझ पे कुछ काम कर कर रही होती फिर भी ज़रूरी नहीं था कि एक ही मैं इतने दिन से लगी हुई हूँ तो मेरा पूरा परिमार्जन तो नहीं हो गया। मैं भी बहुत सारी घटना से बहुत समय तक उसमें प्रभाव में रह जाती हूँ, तो मैं इससे बिल्कुल दुखी नहीं हुई। फिर बाद में वो लोग चले गए, उनके मकान मालिक ने कहा कि आप घर छोड़ दीजिए, चले गए। तो ये भी एक घटना हुई। और सबसे अधिक जो मुझे अपने ऊपर काम करना है वो ये है कि एक मैंने इस मैटर पर शर्मिला दीदी से भी पिछले सेशन में बात किया था, कुमार भैया से भी बीच बीच में बात होती रहती है, कभी कभी मैं पहले उलझ जाती थी अधिक तो सर से भी बात करती थी। लेकिन अभी सबसे अधिक मुझे जो अपने ऊपर काम करना है कि मैंने एक अपने अंदर गलत मान्यता बनाए हुए है कि मेरे हस्बैंड इतने वेल क्वालिफाइड है, इतने एजुकेटेड हैं और वो मेरे साथ 24 घंटे रहते हैं, तो उनको मैं, मेरी जो परिवार में भागीदारी है, जैसे मेरे सास ससुरी वृद्ध थे, बीमार थे, मेरे यहाँ बहुत सारे बच्चे पढ़ करके रह करके गए हैं, मेरे जेठ जी के बच्चे, दो बच्चे, मेरी ननद के बच्चे, तो मेरी जो एक भागीदारी है, मैंने जो सेवा किया है तो उसका वो सही मूल्यांकन नहीं करते। उनका मूल्यांकन का आधार यही है कि कौन जॉब कितना कर रहा है और कितने पैसे अर्न कर रहा है। तो ये चीज मैंने, तो ये बात बार बार कुमार भैया कहते हैं वर्कशॉप में, जो ऐसा होना चाहिए, ये एक मान्यता है, तो उन, उनसे जो है सो मेरी बहुत अधिक अपेक्षा है। तो ये मेरे में कमी है जिससे मैं समय समय पर दुखी हो जाती हूँ। मेरे अंदर कभी कभी वो भी हो जाता है तो मेरा व्यवहार भी उनके लिए चेंज हो जाता है, जिस पर वो कई बार कहते हैं कि नहीं तब तो फिर ह्यूमन वैल्यूज करके तो आप में कोई सुधार नहीं हुआ। सर को देखिए आप, सर की शिष्या है, सर तो कभी नहीं परेशान होते हैं, आप परेशान हो जाती हैं, आप हम थोड़े ही ना ह्यूमन वैल्यूज कर रहे हैं, आप कर रही हैं। तो इस चीज पे मुझे वर्कआउट करना है। मैंने अपने अंदर एक उनसे बहुत अधिक अपेक्षाएँ पाल ली हैं, इस सेशन में मुझे इस पर बहुत ध्यान देना है।
और ये चीज़ जो है शरीर, मेरे और शरीर के बीच में दूरी है, इस पर ध्यान देना है। और मुझे अपने अपने आप पर ध्यान देने के लिए कुमार भैया से मैंने पूछा था स्पष्ट कि कितने समय ध्यान लगाना चाहिए, तो भैया ने बताया था कि 24 घंटे हमें हर क्षण ध्यान देने की ज़रूरत है। तो मैं जो सेशन जब चलता है तब तो अधिक हमारी वो रहती है इंटेंसिटी अपने आप पर ध्यान देने की। तो इसको एक घंटे एक घंटे तो मैं कर ही रही हूँ ईमानदारी से, मैं दो घंटे करके, लक्ष्य तो यही है कि हर हमेशा सजगता जो है सो बनी रहे और अपनी भागीदारी को भी मैं उचित समय आने पर जो है फैला करके फैलाऊँगी, करूँगी। तो मेरे तरफ़ से जो है सो इतनी ही बात थी। धन्यवाद सभी को सुनने के लिए।
तो अभी हम कुमार भैया को सुन लेते हैं। कुमार भैया नमस्ते।
जी नमस्ते पुनः सभी को। मृणालिनी जी के बारे में कहूँगा कि उनका एक लंबा जुड़ाव रहा है और सुबह के सत्र में वो पहले तो नियमित रूप से जुड़ी रही हैं। उनके जुड़वा बच्चे हैं तो उनकी ओर ध्यान देने के लिए और प्लस उनकी जो पीएचडी के भी पढ़ाई चल रही थी उसको उसके कारण थोड़ा सा जुड़ाव में कमी आई है। बट फिर से उनका मन बन रहा है कि सुबह के सत्र में जुड़े, थोड़ी सुबह की उनकी व्यवस्था है। तो ईमानदारी से उन्होंने पूरी बात रखी और जो भी उनकी परिस्थितियाँ रही हैं उसमें जिस तरह से स्वयं में समाधानित होते हुए वो आसपास की चीज़ों में भी भागीदारी कर पाई उसको उन्होंने रखा। मुझे ऐसा लगता है कि उसमें कुछ मान्यताओं का और मूल्यांकन सटीक ढंग से होना है, जिससे संबंध और व्यवस्था में और स्पष्टता बने। तो हम परिवार की व्यवस्था में भागीदारी करते हुए कैसे और समाज की व्यवस्था में भागीदारी कर सकते हैं, इस पे ठीक ढंग से ध्यान जा सकता है। जो सुबह की सुबह के कार्यक्रम है, अगर हम उसमें व्यस्त हैं तो फिर हम दिन में और कुछ समय निकाल कर इस पूरी वस्तु को सुनने का और उसमें फिर चर्चा करने का अभ्यास कर सकते हैं। जो वीकली मीटिंग्स हैं, मंथली मीटिंग्स हैं, उसमें और भागीदारी हम बढ़ा सकते हैं। तो थोड़ा सा उसको दीदी देखें, बहुत ही भोलेपन से वो हमेशा ही शेयरिंग करती रही हैं। जब भी उनको अवसर मिला है वर्कशॉप अटेंड करने का, फेस टू फेस मोड में वो आती रही हैं। परंतु कुछ चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि दीदी को और ठीक से ऑब्जर्व करने की जरूरत है। अगर वो कर पाएँगी तो और अच्छी गति बनेगी। अब चूँकि पीएचडी भी पूरी हो गई है तो वो व्यस्तता नहीं रही और परिवार में भी मुझे लगता है कि कुछ चीज़ों को अगर सेटल कर लें तो उससे और वो समय निकाल पाएँगे। ध्यान दीदी का जाता रहा है, परंतु उसमें और बारीकी की जरूरत है और भावुक है, जैसा उन्होंने शेयरिंग करते हुए रखा तो भावुक हो भी गई थी। तो उस गहरे संस्कार का सदुपयोग भी हो सकता है जिस तरह से भाव प्रधान ढंग से जीने का एक अभ्यास है। तो बढ़िया दीदी, मेरी तरफ से शुभकामना मृणाली दीदी के लिए।